नमस्कार, डेट है आज की 21 नवंबर 2021 और आज जो था वो जेबीटी टेट का पेपर कंडक्ट किया गया था। तो जो पेपर हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 121 से हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे। उससे पहले जिन्होंने हमें पेपर सेंड किया है उनका नाम है नीतू और ये जो है ये चंबा से बिलोंग करते हैं। तो नीतू भाई का मैं थैंक यू करूँगा कि इन्होंने हमें ये पेपर सेंड किया और साथ में अमित भाई का भी थैंक यू करूँगा क्योंकि इन्हीं के कहने पर जो था इन्होंने पेपर सेंड किया। तो इन दोनों भाइयों का थैंक यू और क्वेश्चन नंबर 121 से स्टार्ट करते हैं। What is apiculture? Apiculture किसे कहते हैं? एपीकल्चर होता है हनी बी कल्चर, यानी कि मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहा जाता है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। 122 में पूछा गया है what is cause of tide. तो ज्वार भाटा जो होता है उसका क्या कारण होता है? ज्वार भाटे का कारण होता है option B gravitational force of moon and earth, ये इसका कारण होता है। 123 में पूछा गया है what is the chemical formula of baking soda. Baking soda का केमिकल फार्मूला क्या है? देखिए बेकिंग सोडा का केमिकल फार्मूला होता है N A H C O three. Option B जो है वो सही आंसर होगा। 124 में पूछते हैं what is the range of human hearing. तो मानव में ध्वनि की श्रवणता का परिसर क्या होता है? इसमें होता है 20 हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज तक जो है इंसान सुन सकता है। Option A twenty hertz to twenty thousand hertz जो है वो सही आंसर होगा। ये क्वेश्चन शायद लास्ट टाइम भी टेट में पूछा गया था। लास्ट टाइम से मेरा मतलब है जब पिछले साल पेपर हुआ था। 125 में पूछते हैं what is P H value of water. तो वाटर का जो पानी का पी एच वैल्यू होता है वो कितना होता है? वो ऑप्शन सी सात जो है वो पी एच वैल्यू इसका होता है। 126 में पूछते हैं when did the first man step on moon. तो पहला व्यक्ति जब जिसने भी चंद्रमा पर कदम रखा था तो वो कितने ईयर में रखा गया था? तो 1969 में रखा गया था पहले व्यक्ति के द्वारा चंद्रमा पर कदम। आपने नाम सुना होगा नील आर्मस्ट्रॉन्ग का, तो यही पहले व्यक्ति थे जिन्होंने चंद्रमा पर पहला कदम रखा था और जुलाई 20 1969 को ये हुआ था। 127 में पूछते हैं what is the natural satellite of earth. तो ये क्वेश्चन हमने कई बार अपने वीडियोस में डिस्कस किया है क्योंकि एच पी एस एस सी के द्वारा भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ कौन सा है? ये है मून। ऑप्शन बी मून जो है वो सही आंसर होगा, चंद्रमा यानी कि। 128 में देखिए क्या पूछते हैं what is the speed of sunlight. ये क्वेश्चन भी शायद लास्ट टाइम जो था वो टेट में पूछा गया था। तो स्पीड ऑफ सनलाइट पूछी गई है। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा किलोमीटर पर सेकंड में पूछी गई है। यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता था मीटर पर सेकंड और किलोमीटर पर सेकंड में। जब किलोमीटर पर सेकंड में पूछी गई है तो इसका सही आंसर होगा option A three multiply by ten raise to power five kilometre per second. अगर मान लीजिए मीटर पर सेकंड में पूछी गई होती तो होता three multiply ten raise to power eight metre per second. तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है यहाँ पर, कंफ्यूज ना होना। तो इस तरह से ना कई बार कंफ्यूज करने के लिए पूछे जाते हैं। आगे देखिए पूछते हैं who is the founder of Ramakrishna Mission. तो रामाकृष्णन मिशन की स्थापना किसने की थी? हमने कई बार अपने वीडियोज़ में पढ़ा है कि रामाकृष्णन मिशन की स्थापना जो था वो स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा की गई थी। ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। स्वामी विवेकानंद जी ने जो था इसकी स्थापना कब की थी? तो 1897 में जो था इसकी स्थापना इन्होंने की थी। और एक और बात आप यहाँ से याद रखिएगा कि इसकी स्थापना की कहाँ पर थी? तो इसकी स्थापना वेलूर जो कि कलकत्ता में पड़ता है वहाँ पर की थी।
अगला क्वेश्चन है वन थर्टी। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। टेलीग्राम का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पर भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। वन थर्टी में पूछा गया है in which year Indian National Congress came into existence. तो नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी? सॉरी, नेशनल कांग्रेस यहाँ पर पूछा गया है, तो इसका सही आंसर होगा 1885। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। 1885 में इसकी स्थापना की गई थी। इनमें से आपको बताना है कि कौन सी रबी क्रॉप है। रबी क्रॉप और खरीफ क्रॉप, इनके बारे में मैंने कई बार आपको रिवाइज कराया है विद एग्जाम्पल कौन से मंथ में ये उगाई जाती हैं। तो व्हीट जो है यानी कि गेहूँ, गेहूँ आपका रबी क्रॉप का एक अच्छा एग्जाम्पल है। तो ऑप्शन ए सही आंसर होगा। आगे पूछते हैं 132 में in which industry limestone is used as raw material. ये क्वेश्चन भी पहले किसी एग्जाम में पूछा जा चुका है। मैक्सिमम क्वेश्चन मुझे तो रिपीटेड ही लग रहे हैं किसी न किसी एग्जाम से, तो इसका ऑप्शन बी सीमेंट जो है वो सही आंसर होगा। चूना पत्थर जो है वो किस उद्योग के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो सीमेंट उद्योग के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। आगे पूछा गया है which country have the common border with Uttarakhand, UP, Bihar, West Bengal and Sikkim. तो ऐसा कौन सा, कौन सा देश है जिसके साथ उत्तराखंड हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, सिक्किम हो गया, ये सभी बॉर्डर शेयर करते हैं। तो नेपाल ऐसा देश है। ऑप्शन सी नेपाल के साथ ये सभी बॉर्डर शेयर करते हैं। Tropic of Cancer does not pass through. देखो कर्क रेखा जो है वो उस राज्य से होकर नहीं गुजरती है। जब नहीं पूछा गया है तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा, उड़ीसा। तो उड़ीसा से होकर ये नहीं गुजरती है। किस किस राज्य से होकर गुजरती है? तो राजस्थान से गुजरती है, गुजरात से गुजरती है, मध्य प्रदेश से गुजरती है, छत्तीसगढ़ से गुजरती है, झारखंड से गुजरती है, वेस्ट बंगाल से गुजरती है, त्रिपुरा से गुजरती है और मिजोरम से गुजरती है। तो ये आठ राज्य आपको याद रखने हैं, इनसे होकर ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करती है। 135 में पूछते हैं among the following black soil is majorly found in. तो काली मिट्टी जो है वो मुख्य रूप से कहाँ पाई जाती है? काली काली मिट्टी में जो है कॉटन अच्छी मात्रा में उगाया जाता है, तो कॉटन के लिए ये अच्छी है। तो कॉटन सबसे अधिक गुजरात में उगाया जाता है। ऑप्शन बी इस तरह से आप क्वेश्चन को लिंक कर सकते थे। तो ऑप्शन बी गुजरात इसका सही आंसर है। आगे पूछा गया है in which ocean Narmada river falls. तो नर्मदा नदी कहाँ पर जाकर गिरती है? कई बार हमने अपनी वीडियोज़ में डिस्कस किया है कि ये अराबियन सी में जाकर, अरब सागर में जाकर मिलती है। ऑप्शन ए सही आंसर है। अगर आप डेली वीडियोज़ देखते होंगे ना तो एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं हुआ होगा, सभी सभी क्वेश्चन हमने डिस्कस किए थे यहाँ से। Which acid is present in sting of ant. तो चींटी की डंक में कौन सा मल होता है? यहाँ पर कौन सा एसिड पाया जाता है? फॉर्मिक एसिड पाया जाता है। ऑप्शन ए सही आंसर है। तो इसका फॉर्मिक एसिड सही आंसर है। आगे 138 में पूछते हैं when do we celebrate world water day. तो विश्व जल दिवस पूछा गया है। मैंने कई बार आपको बताया है कि वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है, ये 22 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर है। ये क्वेश्चन तो हम गिरिराज पत्रिका में भी कॉन्टिन्यूसली डिस्कस करते रहते हैं। 139 में पूछते हैं दक्षिण गंगोत्री क्या है? What is दक्षिण गंगोत्री? तो दक्षिण गंगोत्री जो है एक रिसर्च सेंटर है। ये ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर होगा, रिसर्च सेंटर है ये इंडिया का। 140 में पूछा गया है according to area which is largest state of India. Area in term of area पूछा गया है कि लार्जेस्ट स्टेट कौन सा है भारत का। राजस्थान जो है वो लार्जेस्ट स्टेट है। ऑप्शन सी राजस्थान सही आंसर होगा। ये इन टर्म ऑफ एरिया पूछा गया है।
141 में पूछते हैं Todarmal was the finance minister of तो टोडरमल किसके राजस्व मंत्री थे? टोडरमल फाइनेंस मिनिस्टर थे किसके? अकबर के। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अकबर के ये फाइनेंस मिनिस्टर थे। जब हम अकबर के नवरत्नों के बारे में पढ़ते थे ना, जिनमें टोडरमल भी एक थे, अबुल फजल थे, फैजी थे, बीरबल थे, तानसेन थे, ये सब आते थे उसमें, तब ये हमने पढ़ा था। 142 में पूछते हैं in which state is Somnath temple located तो सोमनाथ मंदिर गुजरात में पड़ता है। ऑप्शन बी सही आंसर है। ये क्वेश्चन तो बहुत बार पूछा जा चुका है अभी तक एग्जाम में सोमनाथ मंदिर के बारे में। आगे पूछते हैं in which state is Onam festival celebrated ये ओनम त्यौहार कहाँ पर मनाया जाता है? तो फेस्टिवल में जरूर पूछे जाते हैं टेट में। ओनम फेस्टिवल केरला में मनाया जाता है। ऑप्शन ए केरला इसका सही आंसर होगा। When did Vasco da Gama reach India तो वास्को डी गामा भारत कब पहुंचा? ये 1498 में पहुंचा था। ऑप्शन डी सही आंसर है। 1498 में ये वास्को डी गामा जो था वो भारत पहुंचा था। और ये क्वेश्चन ना हमने कई बार डिस्कस किया है, कई बार एच पी एस एस सी पूछ चुका है इसको। आगे क्वेश्चन में पूछते हैं in which city is Golden Temple सभी को पता है कि गोल्डन टेम्पल जो है वो कौन सी सिटी में है, ये अमृतसर में पड़ता है। ऑप्शन बी सही आंसर है। आगे पूछते हैं which instrument is use to generate electricity तो इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए कौन सा उपकरण इस्तेमाल किया जाता है? इसके लिए जनरेटर इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर होगा, जनरेटर। आगे 47 में पूछते हैं value of gravitational force of earth is, ये मीटर पर स्क्वायर में बतानी है आपको। तो मीटर पर मीटर पर सेकंड स्क्वायर में जब आप इसको बताएंगे तो उसका 9.8 ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसका सही आंसर है। Where is Jantar Mantar located तो जंतर मंतर कहाँ पर लोकेटेड है? जंतर मंतर दिल्ली में भी पड़ता है, उज्जैन जयपुर में भी पड़ता है और उज्जैन भी पड़ता है। तो इसका option D all of these जो है वो सही आंसर होगा। ये क्वेश्चन भी ना एज सच किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया है, या तो इसी में पूछा गया होगा लास्ट ईयर या किसी और एग्जाम में पूछा गया है। आगे पूछते हैं ब्रेन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर, तो हमारा जो मस्तिष्क होता है ना वो किसके लिए उत्तरदायी होता है? वो थिंकिंग के लिए भी होता है, वो बॉडी का बैलेंस बनाने में भी हेल्प करता है, हार्ट बीट में भी वो हेल्प करता है। देखो ब्रेन ना एक इंपॉर्टेंट पार्ट है और ये हर एक चीज़ में रिस्पॉन्सिबल होता है। तो option D all of the above जो है वो सही आंसर होगा। Which part of eye is responsible for image formation तो मानव नेत्र के किस भाग पर वस्तु का प्रति प्रतिबिंब जो है वो बनता है? तो कहाँ पर ये इमेज फॉर्मेशन होती है? ये रेटिना में होती है। ऑप्शन डी रेटिना यानी कि दृष्टि पटल जो है वो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। दृष्टि पटल इसका सही आंसर है। अगर दूसरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जहाँ पर हम हिमाचल की स्मॉल स्टोरीज डिस्कस करते हैं ना, उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिए, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.